प्याज की उन्नत खेती यूट्यूब चैनल पर आप सभी मित्रों का स्वागत, वंदन, अभिनंदन। किसान भाइयों, मैं हूँ आपका कृषक मित्र और आप बने हैं अपने यूट्यूब चैनल प्याज की उन्नत खेती पर। आज हम बात करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ प्याज की नर्सरी की, क्योंकि नर्सरी में इस समय टेम्परेचर अधिक होने के कारण बहुत सारी जगहों पर नर्सरी गिरने की समस्या आ रही है, नर्सरी कटने की समस्या आ रही है। जिस प्रकार से किसान मित्र सुबह से पानी लगा रहे हैं और दिन में टेम्परेचर 30 से 35 डिग्री के बीच में दिखाई दे रहा है, तो नर्सरी सही साठ नर्सरी और बिल्कुल अच्छी नर्सरी के लिए हम लोगों को 30 डिग्री से नीचे तापमान यदि होता है तो बहुत अच्छी कंडीशन होती है, इसमें किसी भी प्रकार से कोई समस्या हम लोगों को देखने को नहीं मिलती। लेकिन अभी जो नर्सरी में हम लोगों को समस्या दिखाई दे रही है, तो आज मैं आपको वीडियो के माध्यम से ये बताने वाला हूँ कि नर्सरी जो कट रही है तो यह टेम्परेचर की वजह से कट रही है। किसी भी कारण से आप उसमें आ, किसी भी सोच में मत जाइए कि ये कारण हो सकता है या फिर हम लोग उसमें हमने अच्छा बेसल डोज नहीं दिया या हमने अच्छा खाद नहीं दिया, हमने अच्छी उसमें दवाई स्प्रे नहीं की। ये किसी भी कारण से नहीं होगा। ये सिर्फ टेम्परेचर मेंटेन यदि हो गया, 30 डिग्री 32 डिग्री से नीचे यदि टेम्परेचर है तो नर्सरी बहुत अच्छी और शानदार क्वालिटी में हम लोगों को दिखाई देने वाली है। अब मैं बात करूँ कि नर्सरी जो कट रही है और टेम्परेचर हाई है, इसके लिए हम लोगों को क्या उपचार करना चाहिए, कौन सी दवाइयों का प्रयोग करना चाहिए। बहुत सारे किसान मित्रों के यही प्रश्न आ रहे हैं कि नर्सरी कट रही है, इसमें क्या डाला जाए। तो आप उसमें ग्रीन मिराकल जो टी स्टैंड कंपनी बनाती है, वह पानी को स्टोर करके रखता है, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है, उसका उपयोग हर तीन से चार दिन के बाद कीजिए। उसके साथ में कि किसी भी अच्छी कंपनी का फंगिसाइड ले लीजिए। आप यदि उसमें मेरियोन लें, प्रायक्सर लें, नेटिवो लें, या फिर आप और भी अच्छी अच्छी कंपनी के अच्छे अच्छे फंगिसाइड आते हैं, तो उनका कम मात्रा में उपयोग करें और चार से पाँच दिन में कंटिन्यू ग्रीन मिराकल का उपयोग 15 से 20 एम एल एक 16 लीटर की टंकी में हम लोगों को करना है, जिससे उसके ऊपर नमी बनी रहेगी और हम लोगों को नर्सरी कटने की जो समस्या है वह कम दिखाई देगी। ग्रीन मिराकल एक ऐसा प्रोडक्ट है जिससे नर्सरी में आपको किसी भी प्रकार से किसी भी होम्योपैथिक डालने की आवश्यकता नहीं है। वह एक प्रकार से टॉनिक का काम भी करेगा और हमारी नर्सरी को ग्रीन रखेगा, जिससे आपकी नर्सरी कम कटेगी।
और उसमें हम लोगों को कीटनाशक का प्रयोग भी करना है, कीटनाशक का प्रयोग भी हम लोगों को कम करना है, क्योंकि जितनी भी रासायनिक दवाइयाँ रहती है, इसका टेम्परेचर जब तेज होता है तो यह निष्क्रिय मात्रा में होने लगती है। इसलिए आप प्रायक्सर का उपयोग करें, क्योंकि प्रायक्सर ऐसी है कि जो 35 डिग्री तक टेम्परेचर होने तक काम करता है। तो आप फंगिसाइड के रूप में प्रायक्सर का उपयोग करें, लेकिन उसकी भी मात्रा कम रखें। आठ से दस एमएल प्रति 16 लीटर की टंकी में हम लोगों को प्रायक्सर डालना है। बहुत सारे किसान मित्र और बहुत सारे एक्सपर्ट लोग यह बताएँगे कि अभी से यदि हमने प्रायक्सर का उपयोग किया, अच्छे इतने ज़्यादा बड़े फंगिसाइड का उपयोग किया, तो हम आगे क्या करेंगे। लेकिन जब हमारी नर्सरी नहीं बचेगी तो हम आगे उपयोग किस चीज़ का करेंगे। इसलिए आप कम मात्रा में उपयोग करें, प्रायक्सर का उपयोग करें, मेरियोन का करें और आप नेटिवों का स्प्रे करें, लेकिन कम मात्रा में करें, क्योंकि हम लोगों को पाँच से छः दिन में, चार दिन, पाँच दिन, छः दिन में हम लोगों को स्प्रे करना है, जब तक टेम्परेचर तीस डिग्री से कम ना हो जाए। तो किसान भाइयों, बने रहे मेरे साथ प्याज की उन्नत खेती यूट्यूब चैनल पर। नर्सरी कटने की समस्या खत्म होगी, उसके बाद हम उसमें खाद प्रबंधन की जो आ, होती है उसके विषय में हम एक वीडियो बनाएँगे छोटा सा।
उन्नत खेती यूट्यूब चैनल पर आप सभी मित्रों का स्वागत, वंदन, अभिनंदन। किसान मित्रों, मैं हूं आपका कृषक मित्र और आप बने हैं अपने यूट्यूब चैनल प्याज की उन्नत खेती पर।
आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल पर जुड़ें और जो भी समस्या हो कमेंट बॉक्स में करें, आपको उसकी दवाई, उसका नियंत्रण सभी प्रैक्टिकली रूप में बताता रहता हूं मैं आप लोगों को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को नुकसान ना हो।
आज हम 16 दिन की नर्सरी में खरपतवार नाशक दवाई का स्प्रे कर रहे हैं, जबकि आज टेम्परेचर 34 डिग्री के आसपास था।
तो बने रहे मेरे साथ प्याज की उन्नत खेती यूट्यूब चैनल पर।
उसके बावजूद भी हम आज 16 दिन की नर्सरी में खरपत।